डियर लीडर्स अप्लाइंड डॉलाइंज वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल दे स्पार्टन एजिस्पियर जैसे का आपको स्वाइड में नज़र आ रहा है तो आज हम डिसस करने वाले एक वेस्टिज के बहतीन प्रोडेक्ट जिसको वेस्टिज फ्लैक्सोयल के नाम यूजबर नहीं कर लेते हम जली आजकल गलत खांफान की वज़े से और अमारी बोडि के अंदर कॉलेस्टर का लेवल बढ़ता जा रहा है इसके साथ ही आपका अन्डाइस्टिज फूट होने के वज़े से जो भार की तलीवी चीज़े खाने से जो हमारी बोडि के अंदर पूरा डाइसिन नहीं हो हो पाता क्योंकि हमारी इंटर्श्टर के अंदर डाइसन नहीं होने क्यों ऑनडाइस्टि फूट के जो है वह कॉलेस्टर के पिक अंदर गर्णी के अंदर घंच जहाता है जिससे आपके डूटिं है और डेगर है है मोटाप है है आपके कॉलस्टरोल लेवल है आपका ब्लेड पेसर हाई और लो दो तरीके आपकी हो सकते हैं इसके लाब आपके आँखों के रोस्नी है और जो मिनोपोज जैसे आपकी स्टेजिस हैं उनके अंदर हम इसको फ्लैक्सोल का यूज कर सकते हैं और यह महिलाओं के लिए आम जो महिलाओं उनके लिए काफी कारगार साबित हुआ है इसके तरह सम्झ करते हैं यहां मचली का तेल यूज करें खाफी लोग जैसे मचली खाते हैं जो आपको वैस्टी फ् प्रिमारी महिल्प करेंगा जैसे कि मैंने आपको अर्डी बता दिया है यह मोटा पा यह आपके आँखों की रोसनी इसके लाब ब्लड कॉल स्टो लेवल और इसके लाब मेनो पोज जैसी गंबी समझ्चाओं को भी आपको ठीक करने में काफी मददगार साबित हुआ है त आपको यूज करना है किस ताइम पर आपको यूज करना है कैसे यूज करना है और किन लोगों को इसको नहीं देना है वह सब में जानकर इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं यहों हम वहाले हैं और वह आमारे किसकी बिमारी के लिए प्रफिधेमन है और किस दिएमाुद नहीं करना चाहिए तो इसको मैं एक ड्यमो के साथ भी जब जैसे में वेडियो कंप्लेट करूँट गई तो लास्ट में एक वीडियो जो मैं एक डेमो भी इसके साथ में आपको प्रफॉर्म करके दिखाऊंगा तो इस डेमो के साथ ही आपको समझ में आएगा कि किस तरह से हमारी बॉड़ी के अंदर जाकर जो वैस्टी से काम करें ओमेगा 3 ओमेगा 6 जो फैटी असे बहर पूर मातर पैसे पा जाती है इसके इसके अलाबहा जो मचली से 50 पर्सेंट उसे च्टका रहा सकता है एंस में तो इसके इंतर बने रहें और पूरी जानकारी बेखते रहें किस्थरसे में इसको डेमो के साथ इसको perform करूँगा तो वो भी आपको द्यान से देखना है तब यह आपको समझ में आएगा कि वेस्टी स्लेक सॉयल किस तरह से हमार लिए बहतर एक यूज में ले सकते हैं और किस तरह से हमार लिए बोड़ी के अंदर बहुत ही ज्यादा जो हाट की जो बाइपास अजरी है य कुछ द्याम लोगा आपको से देखना है तो लेट्स स्टार्ट इस वीडियो हेलो फरेंट्स में आम दुलिव पमार बैर्वा और ब्रॉन डायरेटर आप वेस्टीज तो आज हम डिस्क्रस करेंगे फ्लैक सोयल एक प्राकर्तिक तेल है जो कि अलसी के बिजो से निकाल जा है इसकी विशेशता है देखें तो सूजन को कम करता है प्रतिरिक्षा पनाले के स्वस्त कामकाउज को बाड़ावा देता है सबी उम्रे के मैलाओं के लिए अच्छा होता है क्योंकि मास्ट की द्रम के चक्रों को सामने करने और रजो निवर्ती की आसाने बनाने में मदद करता है अल्से के बीज आंकों की रोशने को बैतर बनाने में मदद करता है थाकावट को भी दूर करता है मास्ट मैस्ट के लिए रिकावरी के समय को कम करने में मदद करता है तो इस तरह से काफी सारे इसके फायदे हैं उसकी विशेशता होती है फ्लैक्स होता है क्या है इस वेस्टिस वेक्स लैक्सॉइल के रूप में आपके पास पहुंचा आए जाता है तो वेस्टिस फ्लैक्सॉइल है बहुत युप यूगी और पाकरत्तिक प्रोड़क्ट है और वेस्टीज का फ्लैक्सोयल कैप्सूल अलसे के सुनेरी बीजों से बनता है और आज से लगबग 5,000 पूर वर्सों इस लोग बीज को प्रयोग अपने परिवार को स्वक्स तरकने के लिए करते चले आ रहे थे तो आज भी हम जैसे गलत खानपीन के वज़ेसे इसको यूज ने करते आज जैसे लोगों को खानपीन बगड़ता जा रहा है ठीक विसी प्रकार उनको बीमारिया भी जखड़ती चले जा रही है इसी को देखते हुए वेस्टीज आपके लिए लेकर आया है सुद्ध वेस्टीज आपके दिल की नसो को भी स्वस्त रखता है और ये वेस्टीज आपके सरीकी रोक पती रोदक चमता को बढ़ा कर साती ब्लड स्व्लो जो ब्लड स्व्लेसन उसको भी बढ़ाता है इसका इस्तमाल आपको मोटा से भी बचाता है इसके प्रयोग से आपको कॉलस्टोल नहीं होता इसके निमित प्रयोग से आपके गुर्दे किड़नी स्वस्त रहते हैं वेस्टीज फ्लेक्स वैल आपकी आ का खत्रा भी नहीं रहता और यदि आपको किसी प्रगार की सूजन की समझ्या है तो आप इसे आवेश्च प्रयों करें यदि कोई मेला प्रेगनेंट है तो उसे इस निमेट इसका सेवन करती है तो इसे डिलीवरी में आप काफी आसानी मिलती है यदि नीचे के समझ्या आप के दी आपके साथ समझ्या है तो आप हनडेड़ पर्सेंट इसका यूसर आप कर सकते हैं इसका खिसी तरह का कोई साइड बैफेक्ट नहीं है क्योंगि प्राकती प्रोडटट है जिसकाण इसका कोई साइड साइड फेक्ट नहीं होता लेकिन कोई मिला जो कि अपने तो आपको जैसे कि मैंने हाथ में फ्लैक्सोइल है एक आपके रिक्वार्मेंट्स के तौर पर बता रहा हूं एक मेरे पास नीडल है और यहां पर मैंने एक थर्माकॉल लिया है ठीक है तो फ्रेंट्स हम क्या करेंगे जब लिए जो सबसे पहले इसके मरेपी रेट और किस त लिखा हुए है यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर नव één कैप्सुल आपको नजल आ रहा हूँगा इसमें नु मैं कैप्शुल फ़्रस का जाते हैं और जब यहां पर इसकी रेट कर dialogues कौन अंत्देन का बाद में जान से करराते हो में आपको एंदॏ nuestras चालीच रुपके कैपसुल की बात करता हूँ तो महाँ पर नेट जैसे क्वांटरी 90 की है तो वहाँ पर आपको एक जो कैपशुल है वह आपका छाहे रुपके आशपास पढ़ता है तो निहां से देखेगा एक टुकड़ा इसके मैं हाथ पे रखता हूं यह मैंने छोटा से थर्माकॉल का टुकड़ा हाथ पे रखा है और इसको मैं इस तरह से रखूँगा और यहाँ पर यह जो निडिल की हल्प से मैं इसमें एक कैप्सूल के अंदर जैसे आप देख पा रहे हैं तो म यह मैंने थर्माकॉल के उपर इस तरह से पूरा कैप्सूल का जो वॉइल है जिसके अंदर मैंने डाला है अब इसका असर देखते हैं किस तरह से काम करेगा बॉडी के अंदर आप जैसे देख पा रहे हैं यह देदर इसको रेक्ट कर रहा है और किस तरह से थर्मकोल है वो इसको गलाता है तो इसी तरह से हमारे बॉड़ी के अंदर जाने के बाद जितने भी आमारी नसे होती है जो हमारी धमनिया है आर्ट्रीज वेंस होती है उनके अंदर जो कॉलेस् यहाँ पर देख पा रहे हैं कि इस तरह से देजदेश ने थर्मकोल को गला दिया है और यह पूरीते से गायव हो चुका है तो जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पूरा थर्मकोल पूरीते से गायव हो चुका है तो इस तरह से हमारी बॉडी के अंदर ही काम करेगा इसल रूख है दे और